नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका खेती बागवानी के इस नए vedio में। आज हम बात करने वाले हैं आज मटका खाद बनाने की विधि, जो कि बहुत ही आसानी से हम घर पर बना सकते हैं। मटका खाद घर के आसपास मौजूद चीजों से तैयार की जाती है। यह बेहद सस्ती और सरल तकनीक से बनाई जाती है, जो बेहद प्रभावशाली है। इस खाद से जमीन में जीवाणुओं की संख्या बढ़ती है, पौधे अच्छी तरह से उगते हैं, फसलें भी अच्छी गुणवत्ता वाली होती हैं। मटका खाद के इस्तेमाल से आप रासायनिक खादों के इस्तेमाल से बच जाते हो। खेत में उर्वरा शक्ति बढ़ती है, जिससे आपका उत्पादन भी बढ़ता है। देशी गाय का 10 लीटर गौमूत्र, 10 किलोग्राम ताज़ा गोबर, आधा किलोग्राम गुड़, आधा किलो चने का बेसन सभी को मिलाकर एक बड़े मटके में भरकर पाँच ऋण सात दिन तक सड़ाएं। इससे उत्तम जीवाणु कल्चर तैयार होता है। मटका खाद को 200 लीटर पानी में घोलकर किसी भी फसल में गीली या नमी युक्त जमीन में फसलों की कतारों के बीच में अच्छी तरह से प्रति एकड़ छिड़काव करें। हर 15 दिन बाद इस क्रिया को दोहराएं। इस तरह फसल भी अच्छी होगी, पैदावार भी बढ़ेगी, जमीन भी सुधरेगी और किसी भी तरह के खाद की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इस तरह से किसान आत्मनिर्भर होकर बाजार मुक्त खेती कर सकता है और जहर मुक्त, रसायन मुक्त, स्वादिष्ट और पौष्टिक फसल तैयार कर सकता है। इस मटका खाद को सिंचाई जल के साथ सीधे भूमि अथवा टपक ड्रिप सिंचाई से भी दिया जा सकता है। एक मटका प्रति एकड़ एक मटका खाद को 400 लीटर पानी में अच्छे से घोलकर इस विलयन को पौधे के पास जमीन पर देने से अच्छे परिणाम मिलते हैं। यदि इसी विलयन को सूती कपड़े से छानकर फसलों पर छिड़कते हैं तो अधिक फूल व फल लगते हैं। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये vedio आपके लिए उपयोगी रहा होगा। vedio देखने के लिए शुक्रिया आपका और अधिक जानकारी के लिए पढ़ते रहिए खेती बागवानी डॉट कॉम।